खबर मुरैना से सीधा उसका रुख कर लेते हैं। नकली मावा की Factory पर प्रशासन ने छापेमार कार्रवाई की और मुरैना से ये कोई पहला मामला नहीं है। लगातार इस तरह के मामले सामने आते रहते हैं। 40 क्विंटल से अधिक माल प्रशासन ने जब्त किया है वहाँ से। कई प्रकार के केमिकल और रिफाइंड ऑयल भी जब्त किए गए हैं। दिवाली के त्योहार के लिए नकली मावा तैयार किया जा रहा था। तहसीलदार और खाद्य सुरक्षा विभाग की कार्रवाई है। सिविल लाइन थाना इलाके के सहराना रोड का पूरा मामला बताया जा रहा है। देखिए, त्योहारों से पहले नकली मावा पर कार्रवाई चलती है क्योंकि इस तरह की घटना होती रहती है। तो प्रशासन ने बड़ी सफलता हासिल की है मुरैना से, जहाँ पर 40 क्विंटल से अधिक माल प्रशासन ने जब्त किया है। कई प्रकार के केमिकल और रिफाइंड भी जब्त किए गए हैं। तो 40 क्विंटल 40 क्विंटल ये थोड़ा मोड़ा ये आंकड़ा नहीं है। 40 क्विंटल से ज्यादा का माल प्रशासन ने वहाँ से जब्त किया है। कई प्रकार के केमिकल भी जब्त किए गए हैं। रिफाइंड की तीन भी प्रशासन ने वहाँ से जब्त की है। और साथ ही दीपावली के त्योहार के लिए नकली मावा, बर्फी, मिल्क केक यहाँ पर तैयार किया जा रहा था, लेकिन सही समय में जो लोग इस मावे को खाते, जिससे बीमार पड़ते, वो बच गए हैं। देखिए, मुरैना तहसीलदार और खाद्य सुरक्षा विभाग की अधिकारियों के नेतृत्व में ये कार्रवाई हुई है। सिविल लाइन थाना इलाके के सहराना रोड का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। मनोज उपाध्याय मेरे सहयोगी फोन लाइन पर है। मनोज, हम देखते हैं कि मुरैना से ऐसे मामले पहले भी आ चुके हैं, खासकर त्योहारों से पहले नकली मावा बनाया जाता है, लेकिन इतना बड़ा भंडाफोड़ और इतनी बड़ी कार्रवाई, 40 क्विंटल से ज्यादा मावा जब्त किया गया है। क्या कुछ अपडेट आपके पास?
जी रसिका जी, बिल्कुल मैं बताना चाहूँगा कि चंबल अंचल हमेशा मिलावट के मामले में अव्वल रहा है और हमेशा यहाँ मिलावट सबसे ज़्यादा होती है। इसी त्यौहार, दीपावली के त्यौहार को लेकर खाद्य विभाग की टीम सक्रिय हुई और प्रतिदिन सैंपल ले रही है, कहीं ना कहीं कार्रवाई हो रही है। ऐसा ही मामला सहराना रोड का कल रात में जब सूचना खाद्य सुरक्षा अधिकारी अवनीश गुप्ता को मिली तो वो तहसीलदार के समेत पहुँचे तो भारी मात्रा में जो मावा की बर्फी है जो मिलावटी और मिल्क केक वहाँ मिला और कई तरह के केमिकल सहित वहाँ रिफाइंड की टीनें भी मिली जिनको जब्त कर लिया गया है। जब्त कर उन्हें जो Factory जो थी Factory उस पर लाइसेंस तो था लेकिन मिलावट का बयालीस क्विंटल मावा जब्त किया है, सील्ड किया गया है और रिपोर्ट भेजी गई है। रिपोर्ट आने के बाद वरिष्ठ जो अधिकारी है वो एफआईआर मामला दर्ज कराने की बात कह रहे हैं कि रिपोर्ट आते ही मामला दर्ज कराएँगे। भारी मात्रा में केमिकल भी मिले हैं और वहाँ जो मिल्क केक मावा में मिला बना मिलाने के लिए रिफाइंड की टीनें भी मिली हैं। जी रस।